नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel government job preparation पर। दोस्तों, यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं इलाहाबाद हाई कोर्ट ग्रुप C और ग्रुप डी की भर्ती के बारे में कि ये भर्ती आपको कब तक देखने को मिल सकती है। दोस्तों, इसके पहले मैं आपको बता दूं कि जैसा कि आप सभी को पता है कि इलाहाबाद हाई कोर्ट आरओ और एआरओ की भर्तियां ऑलरेडी आ चुकी हैं, उनके फॉर्म भी फिलअप किए जा चुके हैं। अब परीक्षा डेट्स का इंतजार है और जल्द ही आपको परीक्षा डेट्स भी मिलने वाली हैं और उसकी जैसे ही यहाँ पर परीक्षाएँ संपन्न होती हैं तुरंत ही यहाँ पर आपको इलाहाबाद हाई कोर्ट ग्रुप C और ग्रुप डी की भर्तियाँ देखने को मिल जाएगी। जानकारी ये प्राप्त हो रही है कि सारे जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं सभी से यहाँ पर अधियाचन प्राप्त कर लिए गए हैं, कलेक्ट कर लिए गए हैं। अब यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर जैसे ही एच सी आर ओ की एग्ज़ाम डेट्स आती हैं और उनके जैसे ही एग्ज़ाम्स यहाँ पर कराए जाते हैं उसके जस्ट बाद आपको यहाँ पर ग्रुप सी और ग्रुप डी की भर्तियाँ देखने को मिल सकती हैं। अब दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करें कि इलाहाबाद हाई कोर्ट की जो ग्रुप सी और ग्रुप डी की भर्तियाँ हैं उसमें थोड़ा सा डेट देखने को क्यों मिल रहा है, तो इसके पीछे रीज़न ये है जैसा कि जो हमारा इलाहाबाद हाई कोर्ट है वो कुछ बदलाव कर रहा है। जैसा आपने देखा एच सी आर ओ में उसने एज-, परीक्षा एजेंसी को बदला है और साथ में ही टाइपिंग करवाने का यहाँ पर प्लान किया गया है कि जैसे ही परीक्षा होगी उसके पंद्रह मिनट बाद ही आपकी टाइपिंग भी हो जाएगी। तो ऐसे कुछ यहाँ पर बदलाव होने की वजह से एच सी आर ओ में, अ, हुए उसकी भर्ती जैसे देखी आपने, तो इसी तरह से शायद इसमें भी कुछ ऐसे बदलाव देखने को मिले जिसकी वजह से यहाँ पर जैसे कि परीक्षा एजेंसी यहाँ पर भी चेंज की जा सकती है, शायद एन टी ए के द्वारा ही ये एग्ज़ाम कराया जा सकता है। तो इन सारी चीज़ों को लेकर ही थोड़ा सा यहाँ पर डिले देखने को इन भर्तियों में मिल रहा है। अदरवाइज़ अब तक जो ये भर्तियाँ हैं ग्रुप सी और ग्रुप डी की आ चुकी होती। तो दोस्तों अब आपको बिल्कुल भी परेशान यहाँ पर होने की आवश्यकता नहीं है। आपकी जो ग्रुप सी और ग्रुप डी की जो भर्तियाँ हैं इलाहाबाद हाई कोर्ट की वो बहुत ही जल्द देखने को मिलने वाली हैं। जैसा कि मैंने बताया कि जैसे ही इलाहाबाद हाई कोर्ट की S C R O A R O के जो हमारे पेपर्स है, जैसे ही एग्जाम उसके हो गए, ग्रुप सी और ग्रुप डी की भर्ती आपको देखने को मिल जाएगी। अब अगर बात करें ये कब तक देखने को मिल सकती है, तो ये जो भर्ती है ये आपकी नवंबर लास्ट से लेकर दिसंबर फिफ्टीन दिसंबर के बीच में आपको भर्ती यहाँ पर देखने को मिल सकती है। तो आप लोगों को बिल्कुल भी परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। और जैसा कि मैंने बताया कि नवंबर लास्ट और फिफ्टीन दिसंबर के पहले के पहले आपको ये भर्ती देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों ये थी यहाँ पर छोटी सी इन्फॉर्मेशन। इसी तरह की अपडेट्स पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं किसी नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए thanks for watching.